देश में आज हर वेर्ती डिजिटल क्रांती का हिस्सा बन रहा है लेकिन देश के लोग जतना डिजिटल एडवांस हो रहे हैं उन पर साइबर अटैक का खत्रा भी उसी तरह भड़ रहा है आपको बता दे पठान कोड में भी साइबर अटैक का मामला सामने आया है जिसके बारे में जानकारी देते हुए आज सुरेंद्रे लामबा ने बताया कि पठान कोड के रहने वाले एक परिवार साइबर अटैक का शिकार होश्पा सार, SSP सुरेंद्रे लामबा ने कहा कि आप साइबर अटैक वाले नए तरीके के हटकंडे अपना कर लोगों को लोट रहे हैं और बीटे दिन जो मामला सामने आया उसे सुन कर हैरान रह जाएंगे कि किस तरह से आपको एक फोन आता है और फिर कहा जाता है कि मैं आपका कोई रिष्टदार हूँ उसके बाल दरोपी द्वारा आपको पैसे भीजने के नाम पर आप से ठगी कर ली जाती है और आप साइबर क्राइम अटाक का शिकार हो जाते हैं और क्या कहा SSP सुरेंद्र लांबा ने साइबर क्राइम को लेकर आप खुजे सुने जी नमस्कार पहले तो सबको और ये बहुत important issue है और इस पे बात करना और लोगों को अवेर करना भी बहुत जरूरी है जिस तरीके की modus operandi recently cyber fraud के अंदर एक नई modus operandi एड हुई है वो ये है कि आपको एक phone आता है आपके किसी known के नाम से और जो recently कुछ एक fraud यहां पे हुए है पठान कोट में और कुछ और दूसरे शहरों में रिपोर्ट हुए है कि किसी विदेश से किसी आपके जानकार का phone आएगा किसी unknown number से उसके नाम से जानकार के नाम से आएगा या वो आपको gas करने के लिए बोलेगा कि आप नाम gas करो आप मुझे पैचानो और फिर आप एक नाम बताएंगे और वो वही नाम कहेगा कि हाँ मैं यही बोल रहा हूँ और उसके बाद में वो आप से बात करेगा कि मुझे इंडिया आना है और इंडिया में मैं कोई property खरीदना चाहता हूँ उसके लिए मैं आपके खाते में पैसे डालना चाहता हूँ इंडिया में मैं कोई गाड़ी खरीदना चाहता हूँ उसके लिए मैं आपके खाते में पैसे डाल देता हूँ आप मेरी गाड़ी बुक करा देना इंडिया में मैं कोई इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट ला रहा हूँ उसके लिए मैं आपके खाते में पैसे डालना चाहता हूँ तो आप अपने खाता नंबर मुझे भेज दो और मैं आपके खाते में पैसे डाल देता हूँ उसके बाद में फिर वो आगे further investment हम करेंगे तो इसमें एक अम्मूमन एक आदमी की सोच होती है कि मेरे खाते से जा कुछ भी नहीं रहा है और ये कुछ ने कुछ मेरे खाते में पैसे ट्रांसफर करने की बात कर रहा है तो इसलिए आदमी को कभी शक नहीं होता है कि ये कोई fake या fraud call हो सकता है उसके बाद में वो आपसे का account number लेके और बकाइदा आपको रसीद भेजेगा कि जी आपके खाते में मैंने ये पैसा ट्रांसफर कर दिया है कई बार fake bank का call भी आता है confirmation के लिए जो कहता है कि जैसा उसने पहले fraud ने कहा होता है कि मैं आपके खाते में 20 लाग डाल रहा हूँ 10 लाग डाल रहा हूँ बैंक से call आता है confirm करने के लिए और बैंक वाले पूछ रहोते हैं आपको कि जी आपके खाते में इतने पैसे आने क्या आप ठीक receiver हैं और ये आपके खाते में transfer कर रहा है तो हम cross check करने के लिए एक बार आपको phone कर रहे है तो आप और confident feel करते हैं कि अच्छा bank से भी confirmation call आ गई है तो अब मेरे खाते में तो पैसा आना ही है मेरे तो कोई नुकसान नही है और फिर वो bank वाले आपको promise करते हैं कि ये आपका processing जो है बारा से जो है ठारा गंटे के बीच में या बारा से चोईस गंटे के बीच में या जितना भी time वो बताते हैं इसके बीच में आपका ये पैसा transfer हो जाएगा आपके खाते में और in between आपको कोई दिक्कत आए तो आप हमसे बात कर सकते हैं इस तरीके से ये सारा प्रोसेस होने के बाद में जो caller था fraudster जिसने आपके खाते में पैसे transfer करने की बात कही है वो आपको फिर वापस call करता है और एक panic call करता है वो आपको एक कहता है कि पाजी बाई-साब या मतलब अंकल या जो भी कुछ कहना है उसने कहके कि जी मेरे इंडिया में ये दोस्त को कुछ पैसा मुझे देना है और अर्जेंटल देना पड़ेगा ये किसी वीजा फीस के नाम पे किसी ए टिगट के नाम पे किसी और अर्जेंट रिक्वार्मेंट के नाम पे वो आपको कहता है कि जैसे मालो उसने आपके खाते में 20 लाग जमा कराया वो आपको कहता है जी 3 लाग रुपए आप ये खाते में आप ट्रांसफर कर दीजिए तो आपको लगता है मेरे खाते में तो पैसा 20 लाग इसका आई रहा है मैं तीन लाग रुपे इसके काने पर चलो मेरा जांद आजाएगा तब मैं कर दूँगा पिर आपको तेरा account आ जाएगा, तब मैं कर दूँगा, फिर आपको emotional तोड़ा सा अपना card प्ले करता है, कि पाजी मैंने आपके trust करके मैंने आपके खाते में 20 लाग दलवा दिये, आपको मेरे पर यही trust नहीं है, इस तरीके की जो चीज़े हैं, मैंने personal relationship को question करने लग जाता है, और somehow आप इस moral pressure में, वो trap में उसमें होके, आपको लगता ही नहीं कि कभी fraud हो सकता है, और आप वो पैसे उसके खाते में transfer करवा देते हैं, तो कई लोगों के साथ 4-5-5 लाग रुपे, अभी जो recently fraud एक report हुआ है, मुझे 7-5-5-5 लाग रुपे, ऐसे ही किसी बंदे के जो हैं, वो fraudster ने transfer करवा लिए, तो इसके लिए आपको realize ही कई बार तो होता है अगले दिन, जब आपको लगता है कि जब आप बात करते हैं कि मेरे खाते में पैसा नहीं आया, और आप original जो caller का, जो original बंदा है, उसको आप फोन करते हैं कि जी आपके कहने पे मैंने पैसा transfer किया है, और वो बिल्कुल अंजान जाहिर करता है कि मेरे तो बात ही कोई नहीं हुई, तब आपको बता लगता है कि आपके पास fraud हो गया है, तो इसलिए आपके बादिम से मैं ये सभी लोगों तक पहुचाना चाहूँगा ये बात, कि इस तरीके की modus operandi और trap में बिल्कुल ना आए, अगर आपके पास इस तरीके का कोई भी call आता है, पैसा आने की बात है वो ठीक है पैसा आ जाए, आप किसी के कहने पे कोई पैसा ट्रांसफर ना कराएं, पहली बात, दूसरी बात इसी के साथ साथ, कुछ लोग आपसे OTP शेयर करने की बात करेंगे, कुछ लोग आपसे एक एप डाउनलोड करने की बात करेंगे, तो ये ना आपने एप डाउनलोड करना है किसी के कहने पर ना किसी के कहने पर OTP शेर करना है ना किसी के कहने पर पैसे ट्रांसफर करना है जिसको आप जानते नहीं है जिसको आप बूस्टे नहीं है आपके सामरे नहीं बैठा और जिसको आपने क्रोस चेक नहीं कर लिया है दो बार उसके कहने पर कोई भी कारवाई ना करें डिफरेंट डिफरेंट मॉर्डस ऑपरेंडेज के साथ फ्रोडस्टर्स ये साइबर क्राइम कमिट कर रहे हैं इसके बाद में जब ये इन केस इस त इसके बारे में मैं डिटेल आपको बताओं पहले मैं इसी को कंटिनि करता हूँ कि सबसे पहले आप तुरंत जो है 1930 पे फोन करें फोन करके और अपना इंसेडेंट रिपोर्ट करें हमारा पठानकोर्ट के लिए हमारा पठानकोर्ट साइबर सेल जो है उसको हमने 24-7 एवि हमारा help desk यहां पर लगा होता है मेरे ऑफिस पर और वो जब मर जी कोई आदमी आपे आके भी अपनी रिपोर्ट कर सकता है अदरवाइस फोन के तूए उसको रिपोर्ट करवा सकता है तो वो रिपोर्ट करवना बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर आपके खाते से एक बार पैसा अगर कोई निकाल लेता है तो उसको trace करना उस पे कारवाई करना उसकी investigation करना हीज़े very lengthy process तो इसलिए आपका fraud ना हो पहले यह तरकता बहुत जरूरी है इन case कोई गलती हो जाती है तो तुरंत national cyber crime help line पर report किया जाए so that कि उसको उसी account को उस खातों के transaction को immediately freeze किया जा सके यह सबसे जरूरी है अभी जो fraud हुआ है तो मैं उनका नाम आप के सामने disclose लोगों के सामने नहीं करना चाहूँगा बट पठान कोट के निवासी हैं और बुजूर्ग बंदे हैं जिनके पहले जिनके पास फोन आया उनकी वाइफ के पास फोन आया कि मैं लंडन से बोल रहा हूँ और उनके ब्रदर होने का उसने मतलब ढ़ोंग किया जब उनकी वाइफ ने कहा कि भी मैं तो accounts और इसमें deal नहीं करती हूँ तो उन्होंने अपने husband को फोन पकड़ा दिया उनको का कि मेरे ब्रदर का फोन है तो सम्भाव मुझे लगा कि इस वज़े से भी शायद उनको शक नहीं हुआ उन्होंने बात करी कि मैं पैसे ट्रांस्फर करा रहा हूँ मेरी BMW का रहा आप बुक करा देना मैं इंडिया आ रहा हूँ आप किसी को परिवारों को बताना मत सर्प्राइज मेरा विजट है और उसके बाद में फिर उन्होंने सारा वोई मोडस ओपरेंडी पहले उन्होंने का कि 4 लाग रुपे वीजा प्रोसेजिन फीज के लिए ट्रांस्फर करा दो फिर 3,5,5,5 लाग रुपे आप टिगटिंग के लिए ट्रांस्फर करा दो तो और उसके बाद में फिर उन्होंने रसीद भी उनको सिटी बैंक की रसीद एक फेक रसीद भी भी भीज़ दी उनको लगा कि रसीद भी आगी तो इसका मतलब ट्रांस्फर हो जाएगा बट ये ओबिसली मतलब फ्रोड था तो होना नहीं था तो हम इसमें आगे इन्वस्टिगेट कर रहे हैं हमने काफी एकाउंट्स फ्रीज करवा दी हैं इसमें बट अच्छा फिर क्या होता है इसके आगे नेक्स टेज है जब आप फ्रोड रिपोर्ट कर भी देंगे तो वो आपको फिर से कहेगा कि जी आप हमें रसीद भेज़ दो हम आपको वापस आपके खाते में डलवा देंगे पैसे वो तब तक नहीं मानेगा जब तक कि आप उसको ब्लॉक निंग कर देते हैं वो तब तक कि अपने आपको honest और सही ही प्रूव करता रहेगा कि गलती से आपके खाते से पैसे कट गए तो आप हमें बता दो हम आपको दे देंगे और फिर आपका OTP शेर करवा देगा या कुछ और दूसरे trap में डालने कोशिश करेगा अगर आप नहीं डले तो फोन रख देगा अगर आप डल गए फिर से OTP डाल दिया या फिर से कोई app डाल दिया फिर से आपके पास से fraud कर जाएगा